हेलो फ्रेंड्स, मैं Sushma Kuhad, welcome to my channel. Friends, आज मैं आपके लिए एक बहुत ही प्यारा सा डिज़ाइन लेकर आई हूँ। आज मैं आपको डिज़ाइन बनाना सिखाऊँगी कि ये डिज़ाइन कैसे बनाया गया है। ये डिज़ाइन देखने में जितना सुंदर है, उतना ही बनाने में बहुत आसान है। इस डिज़ाइन को आप ladies cardigan, ladies half jacket, girls top, frock, kurti, high neck किसी भी प्रोजेक्ट पर अप्लाई कर सकती हैं। सभी प्रोजेक्ट पर ये डिज़ाइन बहुत ही सुंदर लगता है। इस डिज़ाइन को बनाने के लिए आपको 17 के मल्टीपल फंदे लेकर दो फंदे एक्स्ट्रा लेने होंगे तो ये डिज़ाइन आपके प्रोजेक्ट पर इस तरह से एडजस्ट हो जाएगा। 17 के मल्टीपल देखिए, आप इसमें 17 फंदे गिन लीजिए, फिर से 17, फिर से 17, इस तरह से बार बार 17 17 फंदे गिनते जाइए और लास्ट में आपके दो फंदे होने चाहिए। ये डिजाइन उल्टी साइड से शुरू होता है और आठ सिलाइयों में कंप्लीट हो जाता है। इस डिजाइन को यहाँ पर मैंने तीन प्लाई वाली ऊन से बनाया है और इसमें मैंने नौ नंबर की सिलाई यूज की है। तो सिलाई आप अपनी ऊन के अनुसार ले लीजिए। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। तो ये देखिए फ्रेंड्स, इस डिजाइन को बनाने के लिए यहाँ पर मैंने लिए हैं छत्तीस फंदे, सत्रह दूनी चौंतीस और उसमें दो फंदे एक्स्ट्रा। फंदे आप इसमें नॉर्मल डाल लीजिए और हल्के से लूज हाथ से फंदे डालिए। फंदे डालने के बाद पहली सिलाई सीधी साइड से आप इसमें उल्टी उल्टी बुनकर कंप्लीट कर दीजिए। अब देखिए यहाँ पर मैंने इसकी एक सिलाई उल्टी उल्टी बुन ली है। ये इसकी उल्टी साइड है और यहाँ से डिजाइन की पहली सिलाई है। तो आप ध्यान दीजिएगा कि इसकी पहली सिलाई कैसे बनेगी। पहले फंदे को आप उतारिए या उल्टा बनाइए, ये आपकी अपनी मर्जी है। तो देखिए एक, दो, तीन और ये चार फंदे इस तरह से स्टार्टिंग में आप उल्टे बनाइए, फिर धागे को इस तरह से पीछे कीजिए, दो फंदे सीधे, एक और ये दो, फिर से धागा अपनी तरफ कीजिए, दो फंदे उल्टे, फिर धागा पीछे करेंगे, एक फंदा सीधा, फिर धागा अपनी तरफ, एक फंदा उल्टा, फिर से धागा पीछे, एक फंदा सीधा, फिर धागा अपनी तरफ, दो फंदे उल्टे, फिर धागा पीछे, दो फंदे सीधे, फिर धागा अपनी तरफ और दो फंदे उल्टे। इस डिजाइन को आप वीडियो के साथ साथ ही बनाइए ताकि आपका डिजाइन आसानी से एडजस्ट हो जाए। तो ये देखिए, ये हमने सत्रह फंदे पर डिजाइन बनाया है। आप एक बार ध्यान से देख लीजिए। चार फंदे उल्टे बनाए, दो फंदे सीधे, फिर दो फंदे उल्टे, एक फंदा सीधा, एक उल्टा, एक सीधा, फिर दो उल्टे, दो सीधे और दो उल्टे। ये हमारा सत्रह फंदे का डिजाइन है। अब इसी को बार बार रिपीट करना है। तो देखिए मैं दोबारा से डिजाइन को रिपीट कर रही हूँ। यहाँ धागा अपनी तरफ ही रहे। चार फंदे अब हम उल्टे बुनेंगे। देखिए एक, दो, तीन और ये चार। फिर धागा पीछे करेंगे, दो फंदे सीधे, देखिए एक और ये दो, फिर धागा अपनी तरफ और दो फंदे उल्टे। फिर धागे को पीछे करेंगे, एक फंदा ये सीधा, फिर धागा अपनी तरफ, एक फंदा उल्टा। धागे को पीछे करेंगे, एक फंदा ये सीधा, फिर से धागा अपनी तरफ, दो फंदे उल्टे, फिर धागा पीछे, दो फंदे सीधे, फिर धागा अपनी तरफ और ये दो फंदे उल्टे। तो ये देखिए हमने दोबारा से अपना ये सत्रह फंदे का डिजाइन बनाया है। ये देखिए चार उल्टे, दो सीधे, दो उल्टे, एक सीधा, एक उल्टा, एक सीधा, फिर दो उल्टे, दो सीधे, दो उल्टे। यही डिजाइन आपने बार बार रिपीट करते जाना है और लास्ट में आपके दो फंदे बचेंगे, इनको आप उल्टा ही बुन दीजिएगा। तो पहली सिलाई डिजाइन की कंप्लीट हो गई। अब आज ये इसकी दूसरी सिलाई और सीधी साइड पर। दूसरी सिलाई को आप ध्यान से देखिएगा और वीडियो के साथ साथ ही बना लीजिए। तो ये देखिए एक और ये दो फंदे हम उल्टे बनाएंगे। अब धागा अपनी तरफ रहे और इन दो फंदों को हम सीधा बुनेंगे, एक और ये दो। धागा अपनी तरफ, दो फंदे उल्टे, एक और ये दो। फिर से धागा पीछे करेंगे और दो फंदे सीधे। अब देखिए धागा आपका पीछे ही रहे, यहाँ पर हमने जाली से फंदा बढ़ाया है। अब यहाँ पर हम तीन फंदे का एक करेंगे, तो इस फंदे को छोड़ देंगे, बीच वाले को लेंगे, इसे उतार कर बैक साइड की सिलाई पर डाल देंगे। इस फंदे को पलट के सबसे आगे कर देंगे। धागा पीछे की तरफ है। तीन फंदों को ऐसे हल्का सा लूज करेंगे और बैक साइड से सिलाई डाल के तीन का एक कर देंगे। तीन का एक करने से यहाँ पर दो फंदे कम हो गए। एक हमने जाली से यहाँ पर बढ़ाया है। अब देखिए दो फंदे सीधे, फिर धागा अपनी तरफ, दो फंदे उल्टे, फिर धागा पीछे और दो फंदे सीधे। धागे को अपनी तरफ़ करेंगे और लपेट कर हम एक जाली बना देंगे। तो ये देखिए, यहाँ से और यहाँ तक हमने ये सत्रह फंदे का डिजाइन बनाया है। अब इसी डिजाइन को हम बार बार रिपीट करेंगे। तो दोबारा से डिजाइन को रिपीट कर रही हूँ, ध्यान से देखिएगा। दो फंदे उल्टे, एक और ये दो, धागा अपनी तरफ़ रहे, दो फंदे सीधे, एक और ये दो, फिर धागा अपनी तरफ़ करेंगे, दो फंदे उल्टे, फिर से धागा पीछे और दो फंदे सीधे, एक और ये दो। अब एक, दो और ये तीन, इन तीन फंदों का एक करेंगे। देखिए यहाँ पर हमने जाली से फंदा बढ़ाया है तो यहाँ पर हम तीन का एक करेंगे। तो बीच वाले फंदे को ऐसे लेंगे, आगे वाले को उतार कर बैक साइड की सिलाई पर डाल देंगे और इसे पलट कर हम सबसे आगे कर देंगे। अब इन तीन फंदों को थोड़ा सा लूज करेंगे, बैक साइड से सिलाई डालेंगे और तीन फंदे का हम एक फंदा बना देंगे। फिर दो फंदे सीधे, एक और ये दो, धागा अपनी तरफ़ करेंगे, दो फंदे उल्टे, फिर से धागा पीछे और दो फंदे सीधे, धागे को अपनी तरफ़ करेंगे, लपेट कर एक जाली डाल देंगे। तो ये देखिएगा आप यहाँ पर, यहाँ पर ये इधर से भी जाली है और इन दो के इधर भी जाली है। तो ये दो उल्टे, एक जाली है, फिर दो फंदे सीधे, दो उल्टे, दो सीधे, तीन का एक किया, दो सीधे, दो उल्टे, दो सीधे और लपेट कर जाली डाली। तो यहाँ से यहाँ तक फिर से हमने ये सत्रह फंदे का डिजाइन बनाया है। अब आपके जितने भी फंदे हों इसी को बार बार रिपीट करते जाइए और लास्ट में आपके दो फंदे बचेंगे, इनको आप इस तरह से उल्टा ही बुन दीजिएगा। तो दो सिलाइयाँ डिजाइन की कंप्लीट हो गई। अब आ जाइए तीसरी सिलाई और सीधी साइड पर। तीसरी सिलाई को आप ध्यान से देखिए, पहले ये दो फंदे हम उल्टे बनाएँगे, धागे को पीछे करेंगे। ये जो हमने जाली बनाई इसे हम सीधा बुनेंगे, धागा अपनी तरफ, ये दो फंदे उल्टे, फिर धागा पीछे, दो फंदे सीधे, धागे को अपनी तरफ करेंगे और यहाँ पर देखिए एक, दो, तीन, चार और ये पांच फंदे आपको उल्टे दिखेंगे। इनको आप उल्टा बनाइए, एक, दो, तीन, चार और ये पांच। फिर से धागे को पीछे की तरफ कीजिए और दो फंदे सीधे बनाइए।
फिर धागे को अपनी तरफ कीजिए और दो फंदे ये उल्टे बनाइए। अब इसी डिजाइन को देखिए, हम जो है यहाँ से और यहाँ तक हमारा जो डिजाइन है इसको हम बार-बार बुनेंगे। धागा पीछे करेंगे, उल्टी साइड से आपको जो फंदे जैसे दिख रहे हैं वैसे ही बुनने हैं। ये जो जाली है इसे आपने सीधा बनाना है। फिर धागे को अपनी तरफ करेंगे, ये दो फंदे उल्टे हैं तो इनको उल्टा बुनेंगे। फिर धागा पीछे और जाली को सीधा बुनेंगे। धागा अपनी तरफ, ये दो फंदे उल्टे, इसमें आपको सीधे उल्टे बिल्कुल साफ-साफ नजर आने शुरू हो जाएंगे। जो जैसे दिख रहे हैं वैसे ही आपने बनाते जाना है। जो जाली डाली है सिर्फ उनको ही आपने सीधा बुनना है। तो ऐसे करते हुए आप इस सिलाई को कंप्लीट कीजिए। तो ये देखिए यहाँ पर हमारी तीन सिलाइयाँ कंप्लीट हो गई। चौथी सिलाई है और सीधी साइड है। चौथी सिलाई पर तो सीधी साइड से भी आपको सीधे उल्टे फंदे नजर आने शुरू हो जाएंगे। तो इस सिलाई को आप ध्यान से देखिए कि कैसे बनाएंगे। पहले वाले दो फंदे उल्टे। अब देखिएगा हमें जाली हर बार यहीं पर डालनी है, इन दो फंदे के बाद ही। तो यहाँ पर हम लपेट कर इस तरह से एक जाली बनाएंगे और इस एक फंदे को उल्टा बुन देंगे। अब धागे को पीछे करेंगे, ये दो फंदे सीधे, फिर से धागा अपनी तरफ, ये दो फंदे उल्टे, धागे को पीछे लेकर जाएंगे और यहाँ पर ये जो दो हैं इसमें से एक फंदा सीधा बुनेंगे और अब इन तीन फंदों का एक करेंगे। तो बीच वाले फंदे को ऐसे लेंगे, इसे उतार कर बैक साइड की सिलाई पर डाल देंगे और इसे पलट के सबसे आगे करेंगे। धागा पीछे रहे और इन तीन फंदों में बैक साइड से सिलाई डालेंगे और तीन का एक फंदा बना देंगे। फिर ये एक फंदा ऐसे सीधा, धागा अपनी तरफ, दो फंदे उल्टे, फिर धागा पीछे, एक फंदा ये सीधा, धागा अपनी तरफ करेंगे, ये एक फंदा उल्टा और इसमें भी जाली आपकी हर बार यहीं पर आएगी। तो लपेट कर इस तरह से जाली बना देंगे। यहाँ से यहाँ तक सत्रह फंदे का डिजाइन बना है, इसी को बार बार रिपीट करेंगे। तो फिर से देख लीजिए, दो फंदे उल्टे। अब देखिएगा इस तरह से लपेट कर एक जाली डालेंगे और इस एक फंदे को उल्टा बुनेंगे, धागा पीछे, दो फंदे सीधे, फिर धागा अपनी तरफ, दो फंदे उल्टे।
धागे को पीछे ले जाएँगे, एक फंदा ये सीधा और ये जो तीन फंदे हैं इन तीन का यहाँ एक करेंगे। तो बीच वाले फंदे को ऐसे लेंगे, इसे उतारेंगे, बैक साइड की सिलाई पर डाल देंगे, बीच वाले को पलट के सबसे आगे करेंगे। इन तीन फंदों में पीछे की साइड से सिलाई डालेंगे और तीन का यहाँ एक फंदा बना देंगे। अब ये एक फंदा सीधा, धागा अपनी तरफ, दो फंदे उल्टे, फिर धागा पीछे, दो फंदे सीधे, धागे को अपनी तरफ करेंगे, एक फंदा उल्टा और लपेट कर एक जाली बनाएँगे। ये हमने सत्रह फंदे का डिजाइन बना दिया है। फिर से इसी को बार बार रिपीट कीजिए और लास्ट में आपके दो फंदे होंगे, इनको आप उल्टा बुन लीजिए। तो चार सिलाइयाँ डिजाइन की कंप्लीट हो गई। पांचवी सिलाई सीधी साइड पर, पांचवी सिलाई को ध्यान से देखिएगा, एक और ये दो फंदे इस तरह से उल्टे बनाएँगे, धागा पीछे, जाली वाले फंदे को हम सीधा बुनेंगे। ये वाला फंदा सीधा दिख रहा है तो इसको सीधा बुनेंगे। तो देखिए यहाँ दो सीधे आ गए, धागा अपनी तरफ, दो उल्टे, फिर धागा पीछे, दो फंदे सीधे, धागा अपनी तरफ। यहाँ बीच में आपको तीन फंदे एक साथ उल्टे दिखेंगे, इनको आप उल्टा बनाइए। फिर धागा पीछे, दो फंदे ये सीधे, धागा अपनी तरफ, दो फंदे उल्टे। धागे को आप पीछे कीजिए और ये देखिए ये एक फंदा सीधा है, जाली वाले फंदे को भी सीधा बुन देंगे। फिर धागा अपनी तरफ करेंगे और डिजाइन को रिपीट करना है। दो फंदे उल्टे, धागा पीछे, जाली वाले फंदे को सीधा बनाएँगे। ये सीधा दिख रहा है तो इसको सीधा बुनेंगे, धागा अपनी तरफ, दो फंदे उल्टे, फिर से धागा पीछे, दो फंदे सीधे, फिर धागा अपनी तरफ, दो फंदे। ये देखिए एक, दो और ये तीन आपको एक साथ उल्टे फंदे यहाँ पर दिखेंगे, इन तीनों को उल्टा बुन दीजिए। फिर से धागा पीछे करेंगे, ये दो सीधे हैं, फिर धागा अपनी तरफ, ये दो यहाँ पर उल्टे हैं। धागे को पीछे ले जाएँगे, ये सीधा फंदा बनाया और ये जो जाली वाला है इसे भी हम सीधा ही बुन देंगे। धागा अपनी तरफ करके लास्ट के दो फंदे हमारे उल्टे आ जाएँगे। पांच सिलाइयाँ डिजाइन की कंप्लीट हो गई। छठी सिलाई है और इसकी ये सीधी साइड है। छठी सिलाई को आप ध्यान से देखिए कैसे बनेगी।
पहले वाले दो फंदे उल्टे। अब देखिएगा, इस तरह से यहाँ पर लपेट कर एक जाली बनाएँगे और ये दो फंदे यहाँ उल्टे, एक और ये दो। जाली आपको इन दो फंदे के बाद ही डालनी होगी। फिर धागा पीछे, दो फंदे ये सीधे। देखिए धागे को अपनी तरफ़ करेंगे, ये दो फंदे यहाँ उल्टे हैं तो इनको हम ऐसे उल्टा बुनेंगे। फिर धागे को पीछे ले जाएँगे, ये जो तीन फंदे हैं इन तीन का एक करेंगे तो बीच वाले को ऐसे लेंगे, इसे उतारेंगे और बैक साइड की सिलाई पर डाल देंगे। इसे पलटकर सबसे आगे करेंगे। तीनों फंदे को आप थोड़ा सा लूज कर लीजिए, फिर बैक साइड से सिलाई डाल के इन तीन का यहाँ एक कर दीजिए। अब धागे को अपनी तरफ़ करेंगे और ये दो फंदे यहाँ उल्टे। धागे को पीछे लेकर जाएँगे, दो फंदे सीधे, धागा अपनी तरफ़, दो फंदे ये उल्टे। अब यहाँ पर हम लपेट कर एक जाली बना देंगे। फिर से डिजाइन को शुरू करना है। यहाँ से यहाँ तक सत्रह फंदे का डिजाइन बन गया है। लपेट कर जाली डालने के बाद दो फंदे उल्टे। अब फिर से लपेट कर जाली बनाएँगे। फिर हम देखिए दो फंदे ये उल्टे बुनेंगे, धागा पीछे, दो फंदे सीधे। फिर धागे को अपनी तरफ़ कर लेंगे, दो फंदे ये उल्टे बनाएँगे, धागे को पीछे लेकर जाएँगे, इन तीन का यहाँ एक कर देंगे। तो बीच वाले फंदे को ऐसे लेंगे, इसे उतार कर बैक साइड की सिलाई पर और बीच वाले को पलट के सबसे आगे करेंगे। तीनों फंदे में बैक साइड से सिलाई डालेंगे और तीन का एक कर देंगे। फिर धागा अपनी तरफ़, दो उल्टे, धागा पीछे, दो फंदे सीधे, धागा हम अपनी तरफ़ करेंगे और दो फंदे उल्टे, लपेट कर इस तरह से जाली बना देंगे। इसी डिजाइन को बार बार रिपीट कीजिए और लास्ट के दो फंदे उल्टे। इस डिजाइन को आप वीडियो के साथ साथ जब सेम फंदे में बनाएँगी तो फिर अपने प्रोजेक्ट पर एडजस्ट करने में आपको दिक्कत नहीं आएगी। इसलिए कोशिश कीजिएगा कि आप इतने ही फंदे में डालकर और सेम साथ साथ बुन लेना तो आपको आसानी हो जाएगी। अब आ जाइएगा इसकी उल्टी साइड पर, या देखिएगा ये हमारी सातवीं सिलाई है। दो फंदे हम ये उल्टे बुनेंगे। अब देखिएगा यहाँ पर हमारे ये दो फंदे सीधे हो चुके हैं, तो अब की बार ये सातवीं सिलाई पर हमारा जो जाली का फंदा है उल्टा बुना जाएगा। तो देखिए इस जाली को हम उल्टा बुन लेंगे, धागा पीछे, अब ये दो फंदे यहाँ सीधे हो गए और फिर धागा अपनी तरफ़ और ये दो उल्टे, क्योंकि ये दो सीधे दो उल्टे का जो क्रम है यही हमें बनाना होता है। तो सातवीं सिलाई पर ये जाली हमारी उल्टी बनेगी। तो ये जाली को उल्टा बुन लिया, दो सीधे हो गए, दो उल्टे, फिर धागा पीछे और दो फंदे ये सीधे, फिर धागा अपनी तरफ़, ये एक फंदा यहाँ उल्टा, फिर धागा पीछे, दो फंदे सीधे बनाएँगे, फिर धागा अपनी तरफ़, दो फंदे ये उल्टे, धागा पीछे और ये दो फंदे यहाँ सीधे। तो देखिए ये जाली से जो फंदे बढ़े थे दो यहाँ भी सीधे हो चुके हैं, तो ये वाली जाली भी अब हम उल्टा बुनेंगे। देखिए इसको उल्टा बनाया, अब ये दो फंदे भी हम उल्टे ही बुन देंगे। यहाँ की जो जाली है इसे भी ऐसे उल्टा बुनेंगे। धागा पीछे, ये दो फंदे सीधे दिख रहे हैं तो इनको हम सीधा बुनेंगे। फिर धागा अपनी तरफ़, दो फंदे ये उल्टे, धागे को पीछे करेंगे, दो फंदे ये सीधे, फिर धागा अपनी तरफ़, एक फंदा उल्टा है, यानी जो फंदे हमें जैसे दिख रहे हैं वैसे ही बुनते जाना है। सिर्फ जो जाली हमने डाली हुई है उसको सातवीं सिलाई पर उल्टा बुनना है। तो ये देखिए ये दो फंदे सीधे, धागा अपनी तरफ, जाली के फंदे को उल्टा बनाया और लास्ट के दो फंदे भी उल्टे ही आ जाएँगे। तो सात सिलाइयाँ डिजाइन की कंप्लीट हो गई। आठवीं सिलाई है और इसकी ये लास्ट वाली सिलाई है। तो इसे आप देखिए कैसे पूरा करेंगे। दो फंदे ये उल्टे, एक और ये दो। अब धागा अपनी तरफ रहे, ये जो जाली है हमने सातवीं सिलाई पर उल्टी साइड से उल्टी बुनी, तो यहाँ पर ये फंदा हमारा सीधा आएगा। तो धागा अपनी तरफ रहे और इस फंदे को हम ऐसे सीधा बना देंगे। फिर धागा अपनी तरफ, दो फंदे उल्टे, धागा पीछे, दो फंदे ये सीधे। फिर से धागे को देखिए अपनी तरफ करेंगे और यहाँ एक फंदा हम उल्टा बुनेंगे। धागे को पीछे कर देंगे और इन तीन का यहाँ एक बनाएँगे, तो इसे छोड़ देंगे, बीच वाले को लेंगे, इसे उतार कर बैक साइड की सिलाई पर डाल लेंगे और इसे हम पलट के सबसे आगे कर देंगे। धागा अपनी तरफ रहे और इन तीन फंदे को थोड़ा सा लूज कर लीजिए ताकि पीछे से तीन का एक करने में आसानी हो जाए। तो ये हमने तीन का एक कर दिया, धागा अपनी तरफ, एक फंदा ये उल्टा, धागे को पीछे करेंगे, दो फंदे ये सीधे, फिर धागा अपनी तरफ, ये दो फंदे यहाँ उल्टे। देखिए धागा पीछे करेंगे, ये हमारा जाली से जो फंदा बना था इधर से हमने उल्टा बनाया, तो अब ये हमारा यहाँ पर सीधा हो जाएगा। धागे को अपनी तरफ करेंगे और लपेट कर एक जाली बना देंगे। ये हमने सत्रह फंदे का डिजाइन बनाया, इसी को बार बार रिपीट करते जाइए। तो ये देखिए दो फंदे उल्टे, धागा अपनी तरफ रहे और इस फंदे को हम ऐसे सीधा बुनेंगे। फिर धागा अपनी तरफ, ये दो फंदे उल्टे, धागे को पीछे करेंगे, दो फंदे सीधे, फिर धागा अपनी तरफ, एक उल्टा। धागे को पीछे की तरफ करेंगे और इन तीन का हम एक बनाएँगे। तो पहले को छोड़कर बीच वाले को लेंगे, इसे उतारेंगे, बैक साइड की सिलाई पर हम इसको डाल देंगे, इसे पलट के सबसे आगे करेंगे। फिर तीनों फंदे में बैक साइड से सिलाई डालेंगे और तीन का एक फंदा कर देंगे। धागा अपनी तरफ, एक फंदा ये उल्टा, धागा पीछे, दो फंदे सीधे, फिर धागा अपनी तरफ, दो फंदे उल्टे, धागे को पीछे करेंगे, ये जो जाली से फंदा बना इसको यहाँ सीधा और लपेट कर एक जाली डाल देंगे। यही डिजाइन बार बार रिपीट करना है और लास्ट के दो फंदे उल्टे आएँगे। तो ये देखिए आठ सिलाइयाँ डिजाइन की कंप्लीट हो गई। आठ सिलाइयों में ये डिजाइन ओवर हो जाता है। अब इन्हीं आठ आठ सिलाइयों को बार बार रिपीट करते जाना है। जो डिजाइन की पहली सिलाई हमने यहाँ से शुरू की, अब नौवीं सिलाई पर आपका वही डिजाइन शुरू हो जाएगा। तो चलिए मैं इसकी आपको नेक्स्ट बार की स्टार्टिंग यानी नौवीं सिलाई पर दोबारा से बता देती हूँ, ताकि डिजाइन को रिपीट करने में आपको कोई प्रॉब्लम ना हो। तो ये देखिए ये आठ सिलाइयाँ हमारी बन चुकी हैं। यहाँ से नेक्स्ट बार की स्टार्टिंग है। तो चार फंदे उल्टे, एक, दो, ये जाली वाला तीन और ये चार, चार फंदे उल्टे हो गए। धागा पीछे, दो फंदे सीधे, धागा अपनी तरफ, दो फंदे उल्टे। अब धागा पीछे करेंगे, एक फंदा देखिए हम सीधा बनाएँगे, फिर धागा अपनी तरफ, एक फंदा उल्टा, फिर से धागा पीछे, एक फंदा सीधा, फिर धागा अपनी तरफ, दो फंदे उल्टे, फिर धागा पीछे, दो फंदे सीधे, फिर धागा अपनी तरफ और दो फंदे उल्टे। तो आप देख सकते हैं जैसे आपने यहाँ से स्टार्टिंग की वही सेम हमारी दोबारा से हो गई है। चार उल्टे, दो सीधे, दो उल्टे, एक सीधा, एक उल्टा, एक सीधा, दो उल्टे, दो सीधे, दो उल्टे। अब सेम डिजाइन को दोबारा से रिपीट करना है। तो देखिए धागा अपनी तरफ रहे, चार फंदे उल्टे, एक, दो, तीन और ये चार। धागे को पीछे करेंगे, दो फंदे सीधे, धागा अपनी तरफ़, दो फंदे उल्टे, धागे को पीछे करेंगे, एक सीधा, फिर धागा अपनी तरफ़, एक उल्टा, धागा पीछे, एक सीधा, धागा अपनी तरफ़, दो फंदे उल्टे, धागा पीछे, दो फंदे सीधे, फिर धागा अपनी तरफ़ और दो फंदे उल्टे। यही डिजाइन बार बार रिपीट करना होता है और लास्ट के दो फंदे उल्टे आ जाएँगे। तो ये देखिए मैंने आपको नेक्स्ट बार की स्टार्टिंग करके दिखा दी है और आगे की सिलाई या बुनने में अगर दिक्कत आती है तो वीडियो को आप रिपीट करके देख लीजिएगा। सेम ही आठ सिलाइयाँ बार बार इसमें रिपीट करनी है। तो ये देखिए जब आप बार बार इन्हीं आठ आठ सिलाइयों को बार बार रिपीट करेंगे तो इस तरह से आपका बहुत ही सुंदर सा डिजाइन बनता चला जाएगा। तो फ्रेंड्स, अगर आपको ये डिज़ाइन पसंद आया हो, मेरा बताने का तरीका पसंद आया हो तो प्लीज़ आप इस वीडियो को लाइक कीजिए, अपने सभी फ्रेंड्स ग्रुप में इसे शेयर कीजिए। चैनल पर नए हैं, सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पर प्रेस कीजिए ताकि आने वाली सभी वीडियोज़ के नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सकें और आप मेरे चैनल के सारे वीडियो सबसे पहले देख सकें। Thank you.